Everyone, welcome welcome back to my YouTube channel cooking with Shikha में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे मशरूम की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है और सभी का फेवरेट डिश है। तो चलिए इसे बनाना हम स्टार्ट करेंगे। तो हमने यहाँ पे इस तरीके से मशरूम ले लिया है और मशरूम को हम सबसे पहले किसी बड़े बर्तन में बाहर निकाल लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा आटा डाल करके अच्छे से पहले इसको हम इस तरीके से रगड़ लेंगे। रगड़ते हुए अच्छे से साफ़ कर लेंगे। फिर उसके बाद हम इसे पानी से वॉश कर लेंगे, अच्छे से धुल लेंगे। तो आपको इस तरीके से धुल लेना है और धुलने के बाद फिर इसको हम कुकर में डाल करके एक सीटी तक लगा लेंगे। इससे ये होगा ना कि अच्छी तरीके से पक जाएगा हमारा मशरूम। तो एक कुकर बंद करके चढ़ा देंगे। तब से हम मसाला रेडी कर लेते हैं। तो हमने मसाले में टमाटर, प्याज और चलिए मसाला रेडी करते हैं हमने। तो हमने कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है। ऑयल थोड़ा आपको ज़्यादा ही डालना है। फिर उसके बाद हम डालेंगे ये कटा हुआ बड़ा बड़ा प्याज। थोड़ा सा हमने बड़ा बड़ा कट किया है प्याज को। इस तरीके से आपको डाल देना है। फिर उसके बाद इसे हल्का ब्राउन करना है और आपको धीमे फ्लेम में ही इसे अच्छी तरीके से हल्का ब्राउन करते हुए प्याज को पका लेना है। तो प्याज हमारा आप देख सकते हैं हल्का ब्राउन हो चुका है। हल्का ब्राउन होने के बाद हम इसमें टमाटर कट करके डालेंगे, जो हमने दो पीसेस, दो बड़े बड़े कट किए हैं टमाटर, उसको डाल देंगे। और टमाटर डालने के बाद आपको अच्छी तरीके से इसे चला लेना है। और फिर चलाने के बाद ये आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको अच्छे से चला लेना है। और फिर उसके बाद इसमें हम डालेंगे स्वादानुसार आपको इसमें नमक डालना है। तो इस तरीके से हम स्वादानुसार नमक डालेंगे। फिर उसके बाद आपको डालना है इसमें सब्ज़ी मसाला। तो फिर हमने इसमें डाला सब्ज़ी मसाला और सब्ज़ी मसाला डालने के बाद आपको हल्का सा इसमें डालना है। उसके बाद इसमें डालना है आपको हल्दी पाउडर। थोड़ा सा आपको कलर अच्छा दिखने के लिए हल्दी पाउडर डाल देना है। फिर उसके बाद इसे अच्छी तरीके से आपको चलाना है और चलाते हुए अच्छे से इन सारे चीज़ों को अच्छे से पकाना है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको अच्छे से चलाते हुए पका लेना है। पकाते हुए आपको इस तरीके से भून लेना है। ये आप देख सकते हैं मसाला हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुका है एकदम से। और फिर उसके बाद आपको इसी तरीके से चलाना है। और फिर चलाने के बाद मसाला हमारा ये रेडी हो चुका है। इसी तरीके से हम मैश कर लेंगे इसको अच्छी तरीके से। और फिर उसके बाद आपको इसको मिक्सी ग्राइंडर में पीस लेना है। आप पीस भी सकते हैं और आप ऐसे भी डाल सकते हैं, दोनों का टेस्ट अच्छा आएगा। तो इस तरीके से हमारा मसाला रेडी हो चुका है। तो हम इसे बाहर रख देंगे, मतलब ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो ये हमारा ठंडा हो रहा है, आप देख सकते हैं मसाला। और आप इस तरीके से इसको आप पीस भी सकते हैं मिक्सी ग्राइंडर में डाल के, या तो ऐसे भी डाल सकते हैं। तो ये हमारा मसाला रेडी हो चुका है। फिर उसके बाद हमने मशरूम को उबाल लिया है। इसको हम अच्छे से छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। तो हमने मशरूम को भी कट कर लिया है और मटर और प्याज ये सब ले लिया है हमने। तो चलिए बनाना स्टार्ट करेंगे। हमने हमने कुकर में थोड़ा सा ऑयल डाल करके अच्छे से सबसे पहले मशरूम को हम फ्राई कर लेंगे। तो इस तरीके से हल्का सा हम मशरूम को अच्छी तरीके से ब्राउन कर लेंगे। हल्का ब्राउन करते हुए फ्राई कर लेंगे और फ्राई करके हम इसको बाहर निकाल लेंगे। तो मशरूम हमारा अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है, इसे हम बाहर निकाल इसको हम बाहर निकाल लेंगे। तो मशरूम हमारा फ्राई हो चुका है। फिर उसके बाद हम कुकर में डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल डालने के बाद आपको ये छोटे छोटे पीसेस में कट किया हुआ प्याज डालना है और प्याज डाल करके अच्छे से इसको हल्का ब्राउन हम कर लेंगे। तो इस तरीके से आपको चलाते हुए अच्छे से हल्का ब्राउन कर लेना है। फिर उसके बाद हम इसमें डाल देंगे मटर। तो आपको इस तरीके से ग्रीन मटर इसमें डाल देना है और ग्रीन मटर डाल करके भी आज आपको अच्छी तरीके से इसे भून लेना है इस तरीके से। फिर उसके बाद हम इसमें डालेंगे, इसमें हम डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट और इसको डाल करके अच्छे से इसी में थोड़ा सा डाल लेंगे हम और फिर उसके बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स करके भून लेंगे। ये आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको भून लेना है। फिर उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मसाले जो हमने बना करके रेडी किया है। फिर मसाले इस तरीके से डाल देंगे हम और फिर उसके बाद मसाले को अच्छी तरीके से भून लेंगे। तब तक भूनना है जब तक कि इसमें से अच्छी तरीके से तेल, इसमें अच्छी तरीके से आप देख सकते हैं तेल दिखने लगा है। ये मसाला हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से रेडी हो चुका है भून करके। तो मसाला हमारा रेडी हो चुका है। फिर उसके बाद हम इसमें डालेंगे जो हमने फ्राई करके मशरूम रखा है उसको हम इसमें ऐड करेंगे। तो आपको इस तरीके से इसको भूनने के बाद मसाले को इसमें मशरूम डालना है और मशरूम डाल करके आपको इस तरीके से फिर इसको अच्छी तरीके से मशरूम डालने के बाद भी आपको अच्छी तरीके से इसे भुनना है और काफ़ी अच्छी तरीके से आपको भुनना है। आप जितनी अच्छी तरीके से भुनेंगे आपका आपका मशरूम का सब्ज़ी उतना ही टेस्टी बन करके रेडी होगा। तो ये हमने बहुत ही अच्छी तरीके से इसे भुन लिया है, आप देख सकते हैं। और आपको बहुत ही अच्छी तरीके से इसे भुनना है मसाले को। और मसाल, मसाले भुनने के बाद हम इसमें डालेंगे एक कटोरी तक पानी। और पानी डालने के बाद अच्छे से इसे सब सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। और फिर ये आप देख सकते हैं हमारा अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है सब कुछ। इस तरीके से आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है और आपने अपने हिसाब से पानी को ऐड कर सकते हैं। तो ये हमारा अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। फिर उसके बाद हम लगा देंगे सीटी और उसके बाद हम एक बाउल में निकाल लेंगे बाहर। तो आप देख सकते हैं हमारा मशरूम का रेसिपी बन करके रेडी है। आप लोग भी ज़रूर इस मज़ेदार रेसिपी को ट्राई कीजिए और बताइएगा कि बताइएगा कि हमारी ये मज़ेदार रेसिपी आप लोगों को कैसी लगे। वीडियो आप लोग को पसंद आए तो please like, share and subscribe to my channel और हाँ, कमेंट करना ना भूलें। Thank you watching this videos. Please like.